एलो प्रेंट्स वेलेकम टू जीनियेस जी के श्टार सुप्रेंट्स आज किस वीडियो में हम गुजरात राज से समन्दित टोव 50 जी के कोशन एच वीडियो में हम कवर्क रहेंगे सुप्रेंट्स ये कोशन आप कहाने विले सभी एक्जाम के पॉइंट हो भी उसे बहुत ह इंपोर्टन्ट है यदि आपके में से किसी भी कोशन का अशर बता तो ना शरक कमेंड वस ला सकते हैं सुप्रेंट्स चलिए शुरू करते हैं गुजरात भारत के किस और इस्तित एक राज्य है राइड एंसर है उप्सन से पश्चिमी राज्य दिखे गुजरात पश्चि इसके करमसा उत्तर एवं उत्तर पूरब में इस्तित राज्य है और महराष्ट इसके दक्षिल में है अरब सागर इसकी पश्चिमी दक्षिली सीमा बनाता है और इसकी दक्षिली सीमा पर दादर एवं नगर हेविली है नेक्ष्ट कोशन गुजरात की पश्चिमी दक्षिली सीमा कौन सा सागर बनाता है राइड एंसर है उप्षन ए अरब सागर देखे गुजरात राज जी की पश्चिमी और दक्षिली सीमा अरब सागर बनाता है नेक्ष्ट कोशान गुजरात राज जी की राधनी का क्या नाम है ? रायड एंसर है उप संधी गांधी नगर next question गुजरात राज का सबसे बड़ा सहर कौन सा है ? रायड एंसर है उप संधी एहमदाबाद next question वरतमान में गुजरात राजी में कुल कितने जले हैं रैड एइनसर है उपसंद बी 23 जले हैं next question गुजरात की राज भासान में से कौँन से है रैड एइनसर है उपसंद दी गुजराती next question गुजरात राजी का गठन कब होँआ था राइट आइंसर है उप्सन A 1 मैं 1960 को नेक्ष्ट कोशन गुजरात राजी डेस्क का सबसे बड़ा उत्पादग है राइट आइंसर है उप्सन B दूध का देखे गुजरात राजी यहाँ दूद का सबसे बड़ा उत्पादग है Next question गुजरात की सबसे लंबी नदी निम्न में से कौन सी है Right answer है Option B नर्मदा नदी देखें गुजरात राज की सबसे लंबी नदी है नर्मदा नदी Next question गुजरात का कौन सा सहर वार्षिक अंतराष्ट्री पतंग मोहसों की मेजवानी करता है Right answer है Option C एहमदा बाद Next question कच्छ का रड़ गुजरात राज में इस्तिद है निम्न लिकित में से कौन रड़ का अर्थ है Right answer है Option A नमक दलदल दिखें रड़ का अर्थ है Salt Mars यानी एक प्रकार की टटी आर्थ भूमी जो खारे पानी से बाढ़ और बह जाती है Next question किस देश ने गुजरात राज के फड़ी धर में भारत में अपनी पहली मेगा फूड पार्क पर योजना शुरू की है Right answer है Option C इटली ने देखें इटली ने हाल ही में भारत में अपनी पहली मेगा फूड पार्क पर योजना शुरू की है जिसमें खाद प्रसंसकरण सुविधाय सामिल है जैसे पाइलेट प्रोजेक्ट के तहत दब मेगा फूड पार्क को वर्चूवल मोड में लॉंच किया गया था नेक्स्ट कोशन ना रायन सरोवर जील गुजरात के किस जिले में इस्थित है रायन इंसर है उप संडी कच जिले में नेक्स्ट कोशन छेतरफ़ की द्रश्ट से गुजरात का भारत में क्या इस्थान है रायन इंसर है उप संडी पाँचवास थान Next Question गुजराद भारत के किस रेलेवे छेतर के अंतरगत आता है रायड आइंसर है उप्षन बी पस्चमी रेलेवे के अंतरगत Next Question गुजराती मूल की पहली महिला अंतरिक श्यातरी कौन है रायड आइंसर है उप्षन ए सुनीता विलियम्स Next question गुजरात के किस बंदरगाह को दुनिया का परिधान कहा जाता है Right answer, option B खम-भार्टि को Next question किजडिया पक्षी अभ्यारष किस जिले में इस्तिता है Right answer, option C जामन नगर में Next question निम लिखित में से कौन गुजरात का पहला केरो सिन मुक्त जिला है राइडा इंसर है उपसन B गांधी नगर Next question निम लिखित में से कों सी नदी सूरत से होकर बहती है राइडा इंसर है उपसन A तापती नदी Next question निम लिखित में से कौन गुजरात का सबसे बड़ा राष्ट्री उद्यान है राइड इंसर है उपसंडी गिरवन राष्ट्री उद्यान देखे गिरवन राष्ट्री उद्यान यहाँ गुजरात राज का सबसे बड़ा राष्ट्री उद्यान है सूरत सहर निम लिखित में से किस उद्योग के लिए प्रशिद्ध है राइड एंसर है उपसन भी कपड़ा उद्योग के लिए नेक्ष्ट कोशन गुजरात की सबसे उची परवत चोटी कौन सी है राइड एंसर है उपसन दी गिर नारी परवत चोटी नेक्ष्ट कोशन अहमेदाबाद में इस्थित अभय घाट समाध किस से समद्ध है राइड एंसर है उपसन सी मुरारजी दिसाई से नेक्ष्ट कोशन किस सहर को सौराष्ट के गोरों के रूप में जाना जाता है राइड एंसर है उपसन ए राजगोड सहर को दिखे राजिकोर सहर को सवराष्ट के गोरों के रूप में जाना जाता है नेक्ष्ट कोशन प्रसिद बार डोली सत्या घर का नेतिरत किसी ने किया राइड एंसर है उपसन भी सरदार वल्लबह पटेल ने नेक्ष्ट कोशन गुजरात के किस सहर को किताबों का सहर के रूप में जाना जाता है राइड एंसर है उपसन भी नौसारी सहर को दिखे गुजरात के नौसारी सहर को किताबों का सहर के रूप में जाना जाता है नेक्ष्ट कोशन गुजरात अईरुवेद विस्विदेले का मुख्यले की सहर में इतित है राइड एंसर है उप्सन ए जामन नगर में नेक्ष्ट कोशन गुजरात की सबसे बड़ी कृतिम जहिल कौन सी है राइड एंसर है उप्सन सी सरदार सरोवर जहिल नेक्ष्ट कोशन चीनी आप्तिरी 640 AD में गुजरात आया था राइड एंसर है उप्षन C हेंस आंगो नेक्स्ट कोशन पिरोटन द्यूप सौराष्टर के किस जिले में इस्तिधाए राइड एंसर है उप्षन B जामन नगर में नेक्स्ट कोशन खोडियार बांध किस नदी पर इस्तिधाए राइड एंसर है उप्षन D संत्रुजी नदी पर नेक्स्ट कोशन गुजरात का कौन सा सहर कच्चे तेल का सबसे बड़ा उत्पादक है राइड एंसर है उप्षन C अंकले सौर नेक्स्ट कोशन गुजरात का प्रसिद पतंग महस्तो मना जाता है राइड एंसर है उप्षन A चौदा जनवरी को नेक्स्ट कोशन उत्तर गुजरात की सबसे बड़ी नदीयों में से एक साबर मती का उद्गम इस्थल है राइड एंसर है उप्षन A नेक्स्ट कोशन गुजरात में सबसे प्राचीन प्रवस संखला है राइड एंसर है उप्षन C अरावली रंज देखे गुजरात राज में सबसे प्राचीन प्रवस संखला है अरावली रंज नेक्स्ट कोशन गुजराद का पहला सोतंद्र मुसलिम सासा कौन था रायडा इंसर है उपसन भी अहमद सा फ़स्ट नेश्ट कोशन गांधे इसमारक संग रहाले कहां इस्तिद है रायडा इंसर है उपसन भी अहमदाबाद में नेश्ट कोशन अहमदाबाद का प्रसिध बढ़दरा किला किस के दवारा बनवाए गया था रायड़ा इंसर है उपसन A अहमद सा फ़स्ट के दवारा नेश्ट कोशन मेह साड़ा का मोढेरा सूर्य मंद्रिकिस नदि के तड़पर इस्तित है रायड़ा इंसर है उपसन C पुसवथी के टड़ पर Next question गुजरात के किस जिले में बॉकसाइट पाजाता है Right answer है Option B कछ जिले में Next question गुजरात के किस जिले में सबसे पहले सुरोधे होता है Right answer है Option A दाहोद में Next question लोथल हरपपा संसुकरत का एक सहर वरतवान में किस राज में इश्थित है राइड अइंसर है उप्संसी गुजरात में Next question निम लिखित में से किस व्यक्तित को भारत के बिसमार के रूब में जाना जाता है राइड एंसर है उप्संडी सरदार पटेल को नेक्ष्ट कुशन गुजरात में होली और दिवाली जैसे धार्मिक तेवारों के उत्सव पर किसने प्रितिबंध लगाया राइड एंसर है उप्संड ए औरंग जेवने नेक्ष्ट कुशन सर्प गंधान दिगुजरात के किस जिले में बहती है राइड एंसर है उप्संड भी डांगो जिले में नेक्ष्ट कुशन निमल खित में से कौन सी परवस रंखला प्राचीन काल में उजियनत गिरी के नाम से जाने जाती थी राइड एंसर है उप्संड डी गिरनारी परवस अंखला नेक्ष्ट कुशन इतिहास में रामशंद्र पनरंग को किस नाम से जाना जाता है राइड एंसर है उप्संड भी तात्या टोपे की रूप नाम से नेक्ष्ट कुशन नव सारी सहर किस नदी के टटपर इस्तित है राइड एंसर है उप्संड सी पुरडा नदी के टटपर नेक्स्ट कोशान सरदार वल्लब भे पटेर का जन्म किस राज्ज में हुआ था सु फ्रेंड्स इस कोश्चन गहां सरा आप से भी कमेंट बसंदाना है यदि आपको यह वीडियो बसंदा है इस वीडियो को लाइक करें, सेर करें यदि आप चैनल पर हैं आपको सब्सक्राइब करें, थैंक्स फोर वाचिंग वीडियो